Welcome to my YouTube channel cook with Sayeeda. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत न्यू रेसिपी, बिल्कुल इंस्टेंट बनाने वाली हूं मैं सेवई का केक और उसकी बर्फ़ी, जो कि बहुत टेस्टी होती है। फेस्टिव सीज़न चल रहा है और कम खर्च में बनाने वाली इजी इजी मिठाइयाँ मैं बना के दिखा रही हूँ। तो दूध पका पका के मेरा थोड़ा गाढ़ा हो गया है, तो मैंने क्या किया है, इसमें एक चम्मच कॉर्न स्टार्च मैंने डाल दिया है, हाँ, जिसे कॉर्नफ्लावर भी बोलते हैं, दोनों एक ही चीज़ होती है। मैंने इसमें डाल दिया, इसको मैं धीरे धीरे डालूंगी। इससे क्या होगा, मेरी जो है जमने में मदद मिलेगी और थोड़ा टेस्ट तो अच्छा होगा ही, लेकिन जमने में मदद मिलेगी। और इसको मैं इसी तरह से चलाऊंगी और चलाते चलाते मैं जो सेवइयाँ हैं ना वो भी इसी में डाल दूँगी और इसी के साथ मैं इसको पकाऊंगी। और इसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी। देसी घी डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है, हाँ, बाकी जो है आप अगर देसी घी नहीं डालना चाहते तो इसमें जो है आप फिर कुछ और ना डालिएगा, बस इसी तरह पका लीजिएगा। देसी घी डालेंगे तो ना टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, इसकी खुशबू बेहद अच्छी निकलेगी। इसको लगातार अभी हम चलाते रहेंगे। तो लगातार हमें इसी तरह भूनना है। देखिए थोड़ा सा जब ये सिमटने लगे तब समझना चाहिए हमारे जमने के लिए तैयार है। तो मैं इसमें क्या करती हूँ, थोड़े से डाल देती हूँ टूटी फूटी, देखने में अच्छी लगेगी, और थोड़ी सी रेड भी डाल देते हैं और इसे कर देते हैं मिक्स। अब हमें कोई भी मोल्ड लेना है, जो भी जिस तरह का भी आपका मोल्ड आपके पास हो वो ले लीजिए। मैंने इसे घी से ग्रीस कर लिया है, देसी घी से ही, क्योंकि इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। मैंने अंदर भी डाला है। अब इसी मोल्ड में मुझे सारा कुछ ट्रांसफ़र कर देना है। इसको हमें सब तरफ से इसको बराबर कर लेना है इस तरह से। बराबर करने के बाद इसमें टूटी फ्रूटी, ड्राई फ्रूट जो मर्ज़ी आए इसमें आप अपने पसंद का इसमें डाल सकती हैं। इसको इस तरह से डाल देंगे और मैं थोड़े ड्राई फ्रूट्स भी डाल दूँगी साथ में, जो कि देखने में भी अच्छे लगते हैं और जब मुंह में आएंगे ना तो टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो थोड़ा सा मुझे क्या करना है, इसको इसे प्रेशर करके दबा देना ताकि गिरे ना, निकले ना, इस तरह से दबा के। अच्छा, अब हमें क्या करना है, इसको आ, करने के बाद मुझे फ्रिज में रख देना है एक घंटे के सेट होने के लिए। फ्रीज़र में नहीं, आप फ्रिज में ही रखिएगा। तो इसे ठंडा होने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए सेवई का जो है मेरा सेट हो चुका है केक या कहिए बर्फ़ी या जिस किसी तरह का भी शेप इसमें आप दे सकते हैं। आप इसे इस तरह से केक की तरह खाना चाहें तो पूरा यूँ बच्चों को दें, बहुत टेस्टी लगेगा बच्चों को, क्योंकि देखने में ये बहुत कलरफुल और अच्छा भी है। और अगर इसकी पीसेस काटना चाहें, जिस शेप में चाहें उस तरह पीस काट लेते हैं। तो पहले मैं क्या करती हूँ, छुरी से इस तरह से इसको सब तरफ से इस तरह से घुमा लेती हूँ, फिर निकालूंगी प्लेट में।
ये लीजिए, मेरा कितना बढ़िया सेट हुआ है। अब हम इसे दूसरी प्लेट से इस तरह से कर लेते हैं। ये देखिए कितना अच्छा शेप आया। अब आप चाहें तो इस तरह से खाएं या चाहें इसके ऊपर क्रीम लगाएं या कोई और ड्राई फ्रूट्स लगाएं, जिस तरह चाहें डेकोरेट कर सकते हैं। और इसे आप इंजॉय करिए। इसके पीसेस काट के उसे बर्फ़ी शेप भी दे सकते हैं। तो इसके पीस हम अपने मन चाहे शेप में काट सकते हैं। तो इस तरह से इसकी कटिंग करिए। इसकी जो है आप बर्फ़ी का शेप भी दे सकते हैं और इसको ट्रायंगल भी दे सकते हैं। आपके पास कोई सांच वगैरह पड़ा हो तो उस हिसाब से भी काट सकते हैं। तो मैं इसे स्क्वायर में काट रही हूँ। तो देखिए कितनी आसान तरीके से मैंने आपको सेवई की बर्फ़ी एकदम न्यू रेसिपी बताई है। इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन भी ज़रूर से प्रेस कीजिएगा ताकि ऐसे ही न्यू न्यू रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो फिर मिलेंगे ऐसी न्यू रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।